नमस्कार बच्चों, गणित सेतु अभ्यासक्रम कक्षा सातवीं, दिन है उनतीसवा और स्वाध्याय क्रमांक उनतीस। घटक है समीकरण और उपघटक है समीकरण हल हल करना। देखो बच्चों, पिछले वीडियो में हम लोगों ने समीकरण किस तरह से तैयार किए जाते हैं इसके बारे में अध्ययन किया था। तो आज हम लोग समीकरण किस तरह से हल किया जाता है इसके बारे में अध्ययन करने वाले हैं। तो देखो, उसमें पहला दिया है समीकरण हल करना। उदाहरण दिया है y जोड़ सात बराबर दस। देखो समीकरण है y जोड़ सात बराबर दस। अभी यहाँ पर हमें किसका मान ज्ञात करना है? जो अक्षर रहते हैं उस अक्षर का मान ज्ञात करना यानी समीकरण हल करना होता है। तो अभी यहाँ पर अक्षर कौन सा है? Y। Y का मान ज्ञात करना है और उसके साथ कौन है? सात है। लेकिन इन दोनों के बीच में कौन सा चिन्ह है? जो, जोड़ का। हमें y का मान ज्ञात करना है, इसलिए सात की आवश्यकता नहीं है। सात को अगर हमें हटाना है, निकाल देना है, तो क्या करना पड़ेगा? उसको निकालने के लिए उसकी विरुद्ध क्रिया करनी पड़ेगी। ये तो अभी यहाँ पर दोनों के बीच में जोड़ का चिन्ह है, तो जोड़ की विरुद्ध क्रिया कौन सी होती है? घटाव की। इसीलिए क्या करेंगे, सात को अगर निकाल देना है तो हमें क्या करना पड़ेगा? दोनों पक्षों में घटाव करना है। क्यों? क्योंकि समानता आनी चाहिए। यहाँ पर समानता का चिन्ह है देखो, इसीलिए तो इसीलिए यहाँ पर y धन सात ऋण सात बराबर दस ऋण सात, और यहाँ पर उसका कोष्टक में उसका कारण लिखने का है, दोनों पक्षों से सात घटाया, मतलब दोनों साइड में देखो यहाँ पर बिना भूले दोनों साइड में एक ही क्रिया करनी है। इसीलिए y जोड़ सात ऋण सात बराबर दस ऋण सात, दोनों पक्षों से सात घटाया। अभी देखो यहाँ पर सात सात दोनों कैंसिल हो गए, तो फिर यहाँ पर कितने रहेंगे? शून्य। इसलिए y जोड़ शून्य बराबर दस में से सात घटाया तो तीन, इसलिए y का मान कितना आ गया? तीन। समीकरण हल करना मतलब जो अक्षर दिया है उस अक्षर का मान ज्ञात करना, तो इसलिए y का मान आ गया तीन। दूसरा गणित है, पांच चॉकलेट का मूल्य पच्चीस रुपये है, तो एक चॉकलेट का मूल्य कितना है? अभी देखो यहाँ पर पांच चॉकलेट का मूल्य दिया है, लेकिन उसके आधार पर हमें एक चॉकलेट का मूल्य ज्ञात करना है। ये शाब्दिक उदाहरण है, ये किस तरह से हल किए जाते हैं वो देख बताती हूँ। देखो, मानो एक चॉकलेट का मूल्य के रुपए है, मतलब यहाँ पर अक्षर का उपयोग करना है, जो मालूम नहीं उसके लिए हमें अक्षर का उपयोग करना है। इसलिए एक चॉकलेट का मूल्य मालूम नहीं है जो हमें ज्ञात करना है, तो वो के रुपए हैं। इसीलिए पांच चॉकलेट का मूल्य कितना है? पच्चीस रुपये, इसलिए पाँच गुना के बराबर पच्चीस। एक चॉकलेट का मूल्य मालूम नहीं, इसलिए पाँच गुना के बराबर पच्चीस। अभी पाँच गुना के का मतलब होता है पाँच के, और यहाँ पर बराबर पच्चीस। अभी देखो पाँच और के इनके बीच में कौन सा चिन्ह है? गुना का। हमें किसका मान ज्ञात करना है? के का। पाँच की आवश्यकता नहीं है, इसको अगर हटाना है हमें तो क्या करना पड़ेगा? दोनों पक्षों में इसकी विरुद्ध क्रिया करनी पड़ेगी। अभी गुना की विरुद्ध क्रिया कौन सी होती है? भाग। इसलिए दोनों पक्षों में पाँच से भाग करना पड़ेगा, क्योंकि पाँच का निकाल देना है और के का मान ज्ञात करना है। इसीलिए पाँच के बटे पाँच बराबर पच्चीस भागे पाँच, पाँच के भागे पाँच बराबर पच्चीस भागे पाँच। यहाँ पर दोनों पक्षों में पाँच से भाग दिया। यहाँ पर कारण भी लिखने का है।
और फिर देखो यहाँ पर पाँच एकम पाँच पाँच एकम पाँच पाँच एकम पाँच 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 पच्चीस, यानी के बराबर कितना आ गया पाँच, यानी के का मान कितना आ गया पाँच, यानी एक चॉकलेट का मूल्य कितना रुपये होगा, पाँच रुपये होगा। तो ये इस तरह से उत्तर निकाला है। अभी उसके बाद इसके आधार पर हमें कुछ प्रश्न जो है वो हल करने के, जैसे मैंने पहला प्रश्न करके दिखाया उसके आधार पर यहाँ पर निम्नलिखित समीकरण हल करो, ये भाग हल हल करना है। पहला गणित है एक्स धन नौ बराबर ग्यारह, दूसरा है एक्स ऋण चार बराबर नौ, आठ एक्स बराबर चौबीस और एक्स भागे छः बराबर तीन। तो ये चारों गणित आप लोगों को इसी प्रकार हल करने हैं। उसके बाद दूसरा प्रश्न दिया है, निम्नलिखित प्रश्नों में दी गई जानकारी के आधार पर समीकरण तैयार करो और उसे हल भी करो। अभी देखो, हरबा के पास भेड़े थी, बाजार में उनमें से चौंतीस भेड़े बेच देने के बाद अब उसके पास एक सौ छिहत्तर भेड़े हैं, शेष बची है तो हरबा के पास कुल कितनी भेड़े थी। अभी देखो, हरबा के पास भेड़े थी लेकिन कितनी थी मालूम नहीं है, वही हमें ज्ञात करनी है। इसीलिए यहाँ पर भेड़ों की संख्या, कुल संख्या जो है, भेड़ों की कुल संख्या बराबर जो अक्षर आपके मन में है वो मानने का है। उसके बाद बाजार में से उनमें से चौंतीस भेड़े बेची, यानी अक्षर मतलब जो अक्षर लिया है उसमें से चौंतीस घटाने हैं, तो फिर बची कितने हैं एक सौ छिहत्तर बराबर एक सौ छिहत्तर। ये समीकरण तैयार हो गया और फिर उसको हल करने का है। तो इस प्रकार हम लोगों को ये जो समीकरण तैयार भी करना है और समीकरण हल भी करना है, इस भाग का मैंने आपको अच्छी तरह से समझा है। आपको वीडियो देखकर वो समझ लेने का है और फिर हल करने की कोशिश करने की है।